हेलो फ्रेंड्स, आपको आपके अपने चैनल Gurukul Vedic academy में आपका स्वागत है। जैसे कि फ्रेंड आप जानते हैं कि पंजाब गवर्नमेंट लगातार वैकेंसी दे रही है और वैकेंसी की फुलफिल करने के लिए वो एग्ज़ाम भी फॉर्म फिल होने के बाद तुरंत ही कंडक्ट कर दे रही है। तो psssb के तहत यानी पंजाब जो स्टेट का जो बोर्ड है psssb बोर्ड, उसके तहत कितने सारे एग्ज़ाम हो चुके हैं। जैसे कि पटवारी की बात कर लें, पंजाब पटवारी की बात कर लिया जाए, एक्साइज इंस्पेक्टर की बात कर लिया जाए या ड्राफ्ट्समैन की बात कर लें, वार्डन एंड वेटरन की बात कर लें, बहुत से ऐसे एग्ज़ाम मतलब हुए हैं जो जिसके तहत psssb बोर्ड ने ही एग्ज़ाम कंडक्ट किया था। तो उनका क्या ट्रेंड है, किस टाइप के क्वेश्चन वो एग्ज़ाम में डालते हैं, तो उसी के बारे में आपको मैं बताऊंगा। और उसके जो सीरीज लेके आए हमने एक सीरीज, जैसे जैसे कि आपको पता है कि पंजाब क्लर्क की आई है, psssb clerk ने वैकेंसी निकाली थी। तीन टाइप की वैकेंसी है जिसमें IT के लिए अलग है, अकाउंटेंट के लिए अलग है और जो सिंपल क्लर्क जो कोई भी मतलब डिग्री वाले एलिजिबल है, जो बीए बीएससी कोई भी जिसके पास डिग्री है वो एलिजिबल है, उनके लिए अलग वैकेंसी है। तीन टाइप की वैकेंसी है। इस सभी तीनों वैकेंसी को क्या एग्ज़ाम जो है वो psssb ही लेगी। तो उसी के लिए जो मेरे पास कुछ प्रीवियस एग्जाम की बात करें, जो इस प्रीवियस देखिए आज से दो साल तीन साल साल जो पहले एग्जाम हुए थे उनका क्वेश्चन तो हम लेंगे ही लेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन इस साल पाँच छः एग्ज़ाम कंडक्ट कर चुका है psssb, तो उसने इन एग्जाम जो भी अभी एग्ज़ाम हुआ इस साल के, जो मतलब रिसेंटली जो एग्ज़ाम हुए हैं, किस टाइप के क्वेश्चन उठा रही है, किस टाइप के मैथ के क्वेश्चन आ रहे हैं या जीके के किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, रीजनिंग किस टाइप के आ रहे हैं, तो वो सभी आपको करवाया जाएगा क्लास में। प्रॉपरली आपको क्वेश्चन बताएंगे और उसके जो क्वेश्चन के जो मतलब तरीके होंगे, मतलब उस टाइप के होंगे, उस टाइप के भी आपको रिवीजन कराया जाएगा। तो सबसे पहले मेरे पास जो भी सेट है, ये जो एग्ज़ाम का जो है, ये एक्साइज इंस्पेक्टर में जो आया था क्वेश्चन मैथ का, तो वो मेरे पास पड़ा है, मेरा एक ऑफलाइन स्टूडेंट है उससे ही लिया था मैंने। तो इसमें आपको बताया बताया जाएगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन हो सकते हैं, तो मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। लगभग 15 क्वेश्चन आते हैं मैथ के, रीजनिंग की भी 15 आते हैं, रीजनिंग का भी करवाएंगे और जीके के किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं सब आपको बताएंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जो क्वेश्चन है ये देख लेते हैं। क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं आता, क्वेश्चन का लेवल मतलब कह सकते हैं ठीक ठाक रहता है। अगर पंद्रह में से दो तीन क्वेश्चन की बात करें, तीन चार क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो, या दो तीन या तीन चार, मैक्सिमम तीन चार ही क्वेश्चन होते हैं जो टफ होते हैं, मतलब जिसका लेवल हाई होता है। लेकिन दस से बारह क्वेश्चन तो बहुत ईजी होते हैं और आराम से आप बना लेंगे अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए क्या है, बोर्ड पर क्वेश्चन आपको विजिबल हो जाएगा, फिलहाल मैं बोल दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए क्या है, which is the greatest five digit number exactly divisible by two seven nine, यानी टू हंड्रेड सेवेंटी नाइन के द्वारा सबसे बड़ा। मैं यहाँ लिख भी देता हूँ क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, which is the greatest number Divisible by two seven nine, यानी चार ऑप्शन होंगे आपके पास। मैं ऑप्शन भी डाल देता हूँ, आप बताइएगा कौन सा हो सकता है, ठीक है। आपके पास टाइम है, आप कर सकते हैं, और कमेंट सेक्शन में आप वीडियो पोस्ट करके भी होगा, आप आंसर बताइएगा कि कितना कितना आंसर आपका आ रहा है, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन एक दो तीन ऑप्शन जो होगा, यानी सी ऑप्शन जिसको बोलते हैं nine nine double eight two, और डी जो आपका ऑप्शन होगा यानी फोर ऑप्शन में यहाँ लिखता हूँ double nine double six two. ये आपके पास चार ऑप्शन है। इस चारों ऑप्शन में यानी पाँच डिजिट का सबसे बड़ा नंबर कौन सा है जो टू सेवन नाइन से डिविजिबल है, ये आपको बताना है। देखिए क्वेश्चन कुछ नहीं है, तरीका पता हो। देखिए बहुत से तरीके हैं करने के क्वेश्चन के। पहला तो बच्चे ज़्यादातर क्या कर, क्या करेंगे, अगर किसी को कुछ नहीं आता होगा तो क्या करेगा, सबसे पहले क्या करेगा, नंबर उठाएगा, उसको इस नंबर से डिवाइड करेगा, एग्जैक्ट आंसर सही आएगा, उसमें कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। सबसे मतलब जिस कुछ अगर तरीका नहीं पता है तो कि पूर्ण उन्होंने कहा कि पूरी तरह डिवाइड की बात करें कि पूरी तरह डिविजिबल यानी रिमाइंडर जीरो होना चाहिए। एक तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्या करेंगे देखिए। सबसे पहले पूछा है सबसे ग्रेटेस्ट नंबर, यानी फाइव डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा, यानी सबसे बड़ी संख्या क्या होगी पाँच अंकों वाली, वो होगी आपकी nine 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 nine, ठीक है। यानी पाँच बार नाइन नाइन को लिख लेंगे, सबसे ग्रेटेस्ट होगा, एक दो तीन चार पाँच, पाँच डिजिट की हो गई। तो अब क्या करें, इस नंबर को लें, क्या देखिए बच्चा क्या करेगा कि आपको ये आसान मेथड पड़ सकता है, जबकि मेथड ईजी नहीं है, वो है तो ये उसी तरह ही है, लेकिन इसमें क्या है कि आपको ये ऑप्शन उठाइएगा, फिर इसको सॉल्व करेंगे, तब आपका देखिएगा चेकआउट करेंगे, फिर इसके बाद ये ऑप्शन उठा के चेक करोगे आप, फिर ये करोगे ये करोगे, फिर अलग अलग ऑप्शन आपको उठाना पड़ेगा, यानी पिक करके करेंगे बाय ऑप्शन। बट ये जो होगा ये आप क्या करना है, इसको भी डिवाइड ही डिवाइड ही करना है आपको। जैसे ये ले लिया हमने, ठीक है, टू सेवन नाइन से इसको डिवाइड कर देते हैं, कीजिए। तो टू सेवन नाइन से इसको डिवाइड करेंगे तो आप कितना पर कर सकते हैं, थ्री पर कर सकते हैं, ठीक है। तो करके देखते हैं, टू सेवन नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई करें, पहला नौ तीन सताईस हासिल दो, सात तीन इक्कीस, दो कितना तेईस हो गया, तेईस, और आपके पास दो छः दो आठ, आठ सौ सैंतीस आ गया, यहाँ पर आठ सौ सैंतीस डाल लें, तीन पे चला गया, यहाँ दो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, और यहाँ पर आ गया एक, फिर यहाँ पर आप नाइन उठा लें। अब देखिए टू सेवन नाइन को आप डिवाइड करें सिक्स से, ठीक है, multiply sorry multiply six multiply करें सिक्स से, क्या आएगा, नाइन सिक्स नाइन सिक्स का क्या होगा, फिफ्टी फोर होगा, फोर आ जाएगा, यहाँ पर फाइव आपका कैरी आ जाएगा, सेवन सिक्स forty two, forty two और five seven fifty forty seven यानी फाइव फोर कैरी आ गया यहाँ पर, बारह, बारह और चार के साथ सोलह, यानी ये आ गया आपके पास सोलह सौ चौहत्तर, ज़्यादा हो गया, सोलह सौ चौहत्तर क्या हो गया आपका, ज़्यादा हो गया, पर ये नहीं आएगा। यहाँ पर आप क्या कर लें, फाइव ले लें, फाइव, ठीक है, टू सेवन नाइन का फाइव से डिवाइड मल्टीप्लाई करें, पैंतालीस हासिल चार, पैंतीस चार उनचालीस हासिल तीन, पाँच दस दस तीन तेरह, तेरह सौ पचानवे, यहाँ तेरह सौ पचानवे लिखें और माइनस कर लें, क्या आएगा फोर, बारह में से नाइन गया तीन, ठीक है। और आपके पास यहाँ क्या बच गया फाइव, फाइव में से तीन जाएगा टू, दो सैंतीस बच गया। अब हमें यहाँ पर एक नाइन और ले लिया जाए, ठीक है। तो लास्ट लाइन बचा ये आप कितना बता, फाइव पे था ना, ये आ गया। अभी आप टू सेवन नाइन को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, तो देख लें आप, आई थिंक आप इसको एट से करें, तो एट से करेंगे तो बहत्तर आ जाएगा, यहाँ पर सात कैरी आ जाएगा आपके पास, आठ सात छप्पन, छप्पन और सात कितना होगा, छप्पन और सात आपका होगा तिरसठ होगा, ठीक है, तिरसठ हो गया। यहाँ पर सिक्स आपके पास कैरी आ गया, आठ दूनी सोलह, सोलह और दो बाईस, ठीक है, सोलह और छः बाईस हो गया, तो बाईस और बत्तीस को माइनस कर लें, यहाँ से कितना आएगा आपके पास, ये नौ में से दो गया सात, यहाँ रह गया एक, तीन चार में से तीन गया एक, यहाँ पर रह गया आपके पास एक, ठीक है, एक सौ सत्रह बच जाएगा आपके पास, कितना बच गया, एक सौ सत्रह बच गया। ये कितने पे गया था, ये आपका एट पे आया था, ठीक है। तो आपको यहाँ पर भागफल से कुछ नहीं लेना है, ना ही आपको इससे कुछ लेना है, आपके पास रिमाइंडर जो होगा उससे आपको लेना देना है। देखिए अभी क्या बोला है, इसमें बोला है, मैं रेज करता हूँ, बोला गया है कि फाइव अंकों की सबसे बड़ी डिजिट मार्क्स बताइए, जो नंबर बताइए जो आपको इसको डिवाइड कर सके, ठीक है, मतलब टू सेवन नाइन से डिवाइड हो सके। तो आपके पास फाइव नंबर की डिजिट सबसे बड़ी संख्या ये है, ठीक है, लेकिन आपके पास ऑप्शन में तो है नहीं, आपको कौन सा लेना होगा, तो इसमें देखिए क्या होगा, ये बच्चा है वन वन आपका आया, जो रिमाइंडर, जो भी रिमाइंडर आएगा, जब बड़ी संख्या की बात करें रिमाइंडर जो आएगा तो क्या करना है आपको, रिमाइंडर को घटा देना है बड़ी संख्या में से, जो आपके पास ये बड़ी संख्या है इसमें घटा दीजिए, रिमाइंडर जो आया है वो आपका आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे, टू आ गया, एट एट नाइन नाइन, और देखिए कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, आपका तीसरा ऑप्शन यानी सी ऑप्शन जो है मैच कर रहा है, तो आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर होगा, यहाँ डबल टिक कर दे रहा हूँ, ठीक है, तो ये रेज कर देता हूँ पहले मैं, आपको कन्फ्यूजन ना हो, तो ये आपका आंसर होगा double nine double eight two, ये आपका आंसर है, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन था, बहुत ईजी क्वेश्चन, ज़्यादा मुश्किल टफ क्वेश्चन नहीं आए थे, ठीक है। देखिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है, तो आपको थोड़ा टाइम लग रहा है, ठीक है, करने में बहुत इतना भी मुश्किल नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, कह रहा है कि when the sum of money was distributed twelve person instead of sixty percent, each person got four hundred more, what was the sum। यानी देखिए पंजाबी में बोल देता हूँ, ਇੱਕ ਰਕਮ ਨੂੰ 16 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੇ ਬਜਾਏ 12 ਵਿਅਕਤੀ ਵਿੱਚ ਵੰਡਣ ਤੇ ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ 400 ਰੁਪਏ ਦੀ चार सौ रुपये वध मिले, कितनी रकम सी। देखिए पहले कह रहा है कि कोई कोई आ, कोई भी एक रकम है, मतलब सम मनी का मतलब सम है, अमाउंट है, जिसको सोलह लोगों में बांटना था, ठीक है, सोलह लोगों में बांटना था। फ्रेंड मैं यहाँ पर लिखूंगा नहीं, लिखूंगा लिख रहा हूँ तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है, मतलब क्वेश्चन नहीं लिखूंगा। आपको अगर चाहिए होगा ये मतलब पूरा क्वेश्चन कौन कौन से, तो आपको मेरा टेलीग्राम जो लिंक मैं दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चैनल का, वहाँ पर आप जाकर इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं, क्वेश्चन देख सकते हैं। डिस्प्ले भी कराने की कोशिश करूँगा या डिस्प्ले हो जाए, ठीक है। ये देखते हैं क्वेश्चन कह रहा है कि कोई भी एक नंबर है जिसको सोलह व्यक्ति के बजाय बारह व्यक्ति में बांटने से हर व्यक्ति को चार सौ रुपये ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है। तो क्या है, कैसे होगा ये क्वेश्चन। देखिए पहले कोई भी मान लीजिए आपके पास मान लीजिए अमाउंट है, ठीक है, अमाउंट कितना है पता नहीं हमको, इसको हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है। अब ये अमाउंट को अब एक्स जब हम बांटते हैं सोलह आदमी में, ठीक है, सोलह आदमी बांटते हैं तो कुछ भी जितना बांटाता होगा, लेकिन फिर कैसे इसी अमाउंट को, ये एक्स अमाउंट को जब हम बारह में बांट, बारह लोगों में बांटते हैं, ऐसे बारह लोगों में बांटते हैं तो हर एक आदमी को चार सौ ज़्यादा मिलता है, ठीक है, कितना मिलता है, ज़्यादा मिलता है। यानी क्या हो गया, एक्स बटे सोलह माइनस एक्स बटे बारह इक्वल टू कह सकते हैं कि हम चार सौ हो गया। और यहाँ पर बारह और सोलह का आप एलसीएम लेंगे तो फोर्टी एट आ गया, ठीक है, फोर्टी एट आ गया। यहाँ पर कितना आ गया देख लेते हैं, three x minus four x equal to four into यानी पर अड़तालीस, मल्टीप्लाई इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होकर आ जाएगा, ठीक है, अड़तालीस आ जाएगा, यहाँ पर फोर हंड्रेड है, सॉरी, ठीक है। तो अड़तालीस गुना फोर करते हैं तो आठ चौका कितना हो गया, बारह, ठीक है, बारह आ गया। और जब सोलह सोलह तन उन्नीस हो गया, तो उन्नीस यानी उन्नीस और पीछे दो जीरो बच गया, दो जीरो लगा लीजिए, यहाँ माइनस करेंगे तो आपके पास एक्स आ जाएगा। यानी अमाउंट पूछा गया है कितना अमाउंट आ गया आपके पास, एक्स, यानी जो हमारे एक्स लेट किया था। ये क्वेश्चन का तरीका है इजी करने का, जो भी दिया है बहुत कुछ नहीं कहा मैंने, जैसे बोला गया वैसे ही। इन्होंने बोला है कि कितने में बांटा गया, तो एक्स अमाउंट है, ठीक है, मान लेते हैं कि सोलह लोगों में डिवाइड करते हैं तो पूरा पूरा डिवाइड होगा, हमको नहीं पता कितना था। जब हम बारह लोगों में डिवाइड करते हैं तो हर एक आदमी को चार सौ एक्स्ट्रा मिलता है। तो क्या करें, दोनों को कंपेरिजन करें, कंपैरिजन करने के बाद कंपैरिजन करने के बाद इसको माइनस करने के बाद चार सौ के बराबर रख देते हैं, फिर इसको सोल्व करते हैं तो उन्नीस हज़ार दो सौ, यानी अमाउंट जो आपके पास थी उन्नीस हज़ार दो सौ की थी। तो फ्रेंड आपको आई होप समझ आ रहा होगा, ठीक है। चलिए लेट करते हैं, अब देखते हैं थर्ड क्वेश्चन क्या है, ठीक है। इसको मैं लिख देता हूँ, ये अलजेब्रा क्वेश्चन है, ठीक है, अलजेब्रा क्वेश्चन है। सर जो भी मैं आपको क्वेश्चन आज करवा रहा हूँ ना, तो इसके साथ वाले क्वेश्चन को भी प्रैक्टिस करवाया जाएगा, ठीक है। मैं कल एक सेशन लेके आऊँगा साथ में, जैसे आज ये वाले सभी इसी टाइप के, मतलब इसी बेस पे जो क्वेश्चन होगा दो तीन हर एक क्वेश्चन का लेके आऊँगा, आप देख लेंगे वीडियो, ठीक है, प्रैक्टिस कर सकते हैं उससे आप। तो उसके साथ के क्वेश्चन एग्जाम में आने की संभावनाएं यानी पॉसिबिलिटी क्या होगी अगले एग्जाम में, वो भी बता दूंगा आपको, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है अलजेब्रा का, A plus B plus C equal to इलेवन, ठीक है, गिवन आपके पास, ठीक है, और A B B C plus C A, A twenty है, ठीक है, और आपके पास जो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ये पता करना है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत इजी था, बस आपको क्या था कि फॉर्मूला आना चाहिए था, ठीक है, अलजेब्रा का फार्मूला आना चाहिए था। फार्मूला देखिए क्या होता है, ये किसके बराबर होता है, पहले ये देख लीजिए, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ठीक है। <clears throat> ना ए बी सी यहाँ पर सी मिस हो गया था, चलिए क्वेश्चन में है ना, हाँ बी सी आएगा साथ में, ओके, ठीक है। अब फार्मूला देखिए क्या है, फार्मूला होता है ए प्लस बी एक बराबर होता है, जो ये होता है बराबर होता है A plus B plus C equal to, ठीक है, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ठीक है, इसके बराबर होता है, ठीक है, यह फॉर्मूले के बराबर होता है आपका क्वेश्चन। तो आपके पास ये इसकी जो वैल्यू होती है A cube B cube plus C cube की वैल्यू जो होती है इसके बराबर होती है, ओके। तो आपके पास देखिए क्या क्या गिवन है, A plus B plus C given है इलेवन, और A B plus B C plus C A given है ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस आ रहा है, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखिए B C plus C square minus common ले लेंगे तो A plus A B plus B C plus C A, ये हो सकता है, ठीक है, आपको इसे लिख सकते हैं इस तरीके से भी, ओके। लेकिन फ्रेंड मेन बात ये है कि आपके पास ये नहीं गिवन है तो क्वेश्चन सॉल्व होगा कैसे। तो क्या करना है आपको, एक ये आइडेंटिटी लगानी है कि आइडेंटिटी होती है A plus B plus C का होल स्क्वायर इक्वल टू जो होता है A square plus B square plus C square, ठीक है, माइनस टू, सॉरी प्लस का है ना, यहाँ प्लस आएगा, टू ए बी, यानी कॉमन लेते हैं two A B plus B C plus C A, ये फार्मूला होता है, ठीक है। ये आइडेंटिटी लगानी है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, A plus B plus C क्या है, इलेवन है, तो इलेवन का स्क्वायर कर दें, ठीक है, A square plus B square plus C square, आपको पता नहीं है तो पता करना है, तो इसको ऐसे लिखे लिख, लिखे रहे, ठीक है। और यहाँ पर टू लगा दे, A B B C C A क्या है, ट्वेंटी है, तो यहाँ ट्वेंटी डाल दे, ठीक है। तो इलेवन का जब स्क्वायर करेंगे तो इसका निकलेगा एक सौ इक्कीस, और A square plus B square plus C square, ये जो मल्टीप्लाई करेंगे चालीस हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, प्लस में जो ये चालीस होकर इधर आके माइनस करेंगे, चालीस आगे क्या हो जाएगा, इधर आके माइनस होके, तो यहाँ पर लिखता हूँ A square plus B square plus C square equal to एक सौ इक्कीस माइनस चालीस करते हैं तो आपके पास एटी वन आ जाएगा, यानी A square plus B square plus C square की जो वैल्यू होगी एटी वन आ गई। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ आ रहा होगा। देख लीजिए आइडेंटिटी है, कुछ नहीं है, आइडेंटिटी के सामने आपके सामने डाला हुआ है और इसको किया जा रहा है, ठीक है।
मैं अलजेब्रा के सभी फार्मूले लिखवा भी दूंगा, ठीक है, क्लास में आपको, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। पहला शुरुआत की है हमने कि प्रीवियस क्वेश्चन आपको कराया जाए, तो प्लीज़ फ्रेंड आप थोड़ा सपोर्ट करें और हम कोशिश करेंगे आपके लिए बेहतर करने का, ठीक है। तो अब आपको पता लग गया है कि A square plus B square minus C, C square जो है ये किसके बराबर है, तो 81 के बराबर है। तो ए प्लस बी प्लस सी की वैल्यू कितनी है, 11, यहाँ डाल देता हूँ 11, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी वैल्यू हमने निकाल फाइंड आउट कर ली थी कितनी, 81 फाइंड आउट कर ली थी, ठीक है। और माइनस करते हैं, होल ब्रैकेट कर लेता हूँ पहले, और यहाँ पर माइनस करेंगे कितना है, A plus A B plus B C plus C A twenty है, तो यहाँ ट्वेंटी डाल देते हैं, ठीक है, ये आ गया। तो eleven eighty one minus twenty करेंगे तो ये आके सिक्सटी वन आ गया, तो इलेवन इंटू सिक्सटी वन करेंगे तो ये आपका मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, आ, ये होगा आपका वन, ठीक है, सेवन सिक्स। तो ये आपके पास ऑप्शन क्या क्या था यहाँ पर देख लेते हैं। हम्म, आपके पास ऑप्शन था, ए ऑप्शन था यहाँ पर दिया हुआ एक सौ इक्कीस, बी ऑप्शन था आपके पास थ्री फोर वन, और सी ऑप्शन था सिक्स सेवन वन, और डी ऑप्शन था आपके पास सेवन एट वन, ये रहा, ठीक है। तो यहाँ आपके पास आ गया सिक्स सेवन वन, तो कौन सा आंसर, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। तो देखिए कुछ नहीं, क्वेश्चन देखिए क्या था, बस फॉर्मूले बेस्ड था, अलजेब्रा क्वेश्चन तो फॉर्मूले पर ही था, ठीक है, आधारित था। आपका अच्छे से फॉर्मूले अगर अलजेब्रा के आता था तो आपको ये क्वेश्चन करने में कोई मुश्किल नहीं थी, ठीक है। बाकी क्वेश्चन का लेवल आ गया, आप बता दूंगा। मान लीजिए एक क्वेश्चन आप कह सकते हैं कि हाँ बच्चे जिनको फॉर्मूला नहीं आता होता ये नहीं, कितने बच्चों ने अटैम्प्ट नहीं किया होगा अलजेब्रा का, ठीक है। और चलिए क्वेश्चन दिखाता हूँ आपको। आ, ये क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है कि छः साल पहले, मैं इंग्लिश में बताता हूँ, इंग्लिश में से नहीं है। Six year ago the ratio of ages of Kunal and Sagar was six ratio five, four year hence the ratio of their ages will be eleven ratio ten, what is the Sagar's age at present, ठीक है। तो यहाँ पर डिस्प्ले कराऊंगा, डिस्प्ले हो जाएगा आपको बोर्ड पे, ठीक है। और आपको यहाँ पर देखिए पंजाबी बता दूँ, छः साल पहला पहला कुणाल ਅਤੇ ਸਾਗਰ ਦੀ ਉਮਰ ਦਾ ਅਨੁਪਾਤ ਛੇ ਅਨੁਪਾਤ ਪੰਜ ਸੀ। ਹੁਣ ਤੋਂ ਚਾਰ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਦਾ ਅਨੁਪਾਤ ਗਿਆਰਾਂ ਅਨੁਪਾਤ ਦਸ ਹੋਵੇਗਾ। ਸਾਗਰ ਦੀ ਹੁਣ ਦੀ ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ है, ठीक है। कुछ नहीं, इसको मतलब तरीका बताता हूँ, बहुत ईजी है। आप पहले जान लीजिए, जो सागर और छः जो ग्यारह छः साल पहले की बात करते हैं तो सागर की और कुणाल की, यहाँ लिखता हूँ मैं सागर और कुणाल, ठीक है, ऐसे रेशो बना के, ठीक है। सागर और कुणाल की जो छः साल पहले उम्र थी वो छः और पाँच का रेशो में था, ठीक है, ठीक है। और जो चार साल बाद की बात करें तो इसकी उम्र का अनुपात हो गया ग्यारह अनुपात यहाँ पर पाँच आ गया, ठीक है, ग्यारह अनुपात सॉरी दस आ गया है, ये दस है, ओके। अब देखिए फ्रेंड क्या है, कुछ नहीं है, ये जो है ये अनुपात है छः साल एगो पहले, ठीक है। ये है आपका कितना, चार साल बाद हैंस, ठीक है। अब देखिए क्या है, तो आप देख सबसे इसको करने का तरीका बहुत आसान तरीका, मेथड आप सीख लें, शॉर्ट तरीका है, बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है। अब करेक्ट आंसर आएगा इससे। छः साल पहले का है, कोई भी आदमी छः साल पहले की बात करें, यहाँ माइनस में छः साल करते हैं, माइनस माइनस कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर चार साल की बात बात कर रहे हैं, बाद की बात कर रहे हैं, ठीक है, चार साल प्लस में ये बाद की बात कर रहे हैं। टोटल दोनों में डिफरेंस की बात करें, माइनस माइनस छः और माइनस चार का डिफरेंस निकालेंगे तो दस आएगा, यानी दोनों के एजों में जो डिफरेंस है लगभग दस साल बाद जो रेशो में हो रहा है, टाइम टाइमिंग के दस साल बाद की बात कर रहे हैं, यानी टेन अब यहाँ लेना पड़ेगा, ठीक है, दस साल की बात कर रहा है, ठीक है। तो दस साल इन दोनों के बीच में हो गया, यहाँ तक समझ आ गया कि डिफरेंस कितना है दोनों के, छः साल पहले और चार साल बाद का डिफरेंस कितना आ गया, टेन आ जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं करना, बनाने का तरीका देखिए बहुत ईजी है, क्या करिए क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, इससे को इससे, इसको इससे, फिर आपस माइनस, यहाँ से आपने मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर सिक्स एक्स इंटू टेन, ये सही था, ठीक है। इलेवन इंटू फाइव एक्स था, मैं टेन ले चुका था, और सॉरी माई मिस्टेक फ्रेंड। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, अब एक सौ दस माइनस हंड्रेड ये आपका रहा, ये सही था, ठीक है। यहाँ पर किया कितना फाइव एक्स आया, यहाँ पर कीजिएगा आप तो टेन आ गया, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, एक्स की वैल्यू आ गई, करेंगे तो डिवाइड करेंगे यहाँ पर टू आ गई, यानी एक्स की वैल्यू टू आ गई, ठीक है। तो बोला है कि सागर की फ़िलहाल की उम्र कितनी है, यानी सागर की अभी बात कर रहा है, तो देखिए सागर की उम्र की बात करेंगे तो क्या होगा, तो आप क्या करें, सागर की उम्र जो है अभी की उम्र जो होगी वो आपकी एक्स की वैल्यू दो आ गई, यहाँ पर आपको छः डालते हैं, छः गुना, ठीक है, दो करते हैं, कितना आ गया, बारह आ गया। और ये जो था ये छः साल पहले का उम्र था, ठीक है, बारह साल। अब छः साल बाद करेंगे तो इसका रिसेंट उम्र आ जाएगा, छः आ जाएगा यहाँ पर अठारह ईयर, यानी अठारह ईयर आ गया। तो यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं, आपके पास ए ऑप्शन क्या था, सोलह था, बी ऑप्शन क्या था आपके पास अठारह था, और सी ऑप्शन था आपके पास ट्वेंटी, और डी ऑप्शन था आपके पास ट्वेंटी सिक्स। तो आपका आंसर क्या आ गया, अठारह, बी इज करेक्ट आंसर, ठीक है। ये आपका था शॉर्ट तरीका था करने का, बहुत ईजी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कौन सा। देखिए बच्चे काफ़ी, ये क्वेश्चन तो था काफ़ी इजी, ठीक है, मैं यहाँ लिखता हूँ, और लेकिन बच्चे इसको छोड़ना पसंद कर रहे हैं, बहुत बच्चों ने छोड़ना ही पसंद किया था क्योंकि इसका कैलकुलेशन फटाफट करने के चक्कर में बहुतों का गलत आंसर आ रहा था, ओके। तो मैं आपको एक बहुत स्टिक उपाय बताऊंगा, एक तरीका बताऊंगा जिसको आप कर सकते हैं इजी बेस, लेकिन आपको मुझे लग रहा है कि आप बहुत से लोगों को पता भी होगा इसमें से, ठीक है। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, मेरा फ़र्ज़ है, बता देता हूँ आपको, फिर भी एक बार देख लीजिएगा क्या होगा।
ये क्वेश्चन था, देखिए चौदह का परसेंट चौदह से मल्टीप्लाई प्लस अट्ठाईस का परसेंट अट्ठाईस से मल्टीप्लाई, नाइन्टी टू का परसेंट गुना नाइन्टी सिक्स माइनस पंद्रह का परसेंट गुना पचासी। तो कैसे लिखना है, आपको पता है कि चौदह है, चौदह बटे सौ होगा, ठीक है, गुना चौदह हो जाएगा, प्लस अट्ठाईस बटे सौ गुना अट्ठाईस हो जाएगा, प्लस नाइन्टी टू गुना सौ बटे सौ गुना नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, माइनस पंद्रह बटे सौ गुना पचासी हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था, इसमें क्या कुछ नहीं था। यहाँ पर कॉमन अब देखिए सभी में हंड्रेड आ रहा है, ठीक है। और ये क्या करना है, यहाँ पर हंड्रेड को आप बाहर ले लें, ठीक है, अब पीछे अंदर बच जाएगा फोर्टीन टू फोर्टीन आ जाएगा वन नाइन्टी सिक्स प्लस अट्ठाईस को अट्ठाईस से गुना करेंगे सात सौ चौरासी आ जाएगा, इसको प्लस करेंगे बानवे को छियानवे से करेंगे तो अट्ठासी बत्तीस आ जाएगा, करके देख लीजिएगा। और पंद्रह को पचासी से करेंगे तो आपके पास आ जाएगा सात सौ, हम्म, आपका आ जाएगा यहाँ पर बारह पचहत्तर आ जाएगा, ये आ गया। अब इसको कर ले प्लस माइनस करेंगे, जब एक सौ ये दोनों तीनों का आपस में प्लस माइनस प्लस करेंगे <coughs> तो आपके पास जो आएगा वो आपका आएगा, देखते हैं, सात सौ चौरासी अट्ठासी बत्तीस एक सौ छियानवे, ठीक है, यहाँ कितना आ गया छः छः बारह, ठीक है, बारह हो गया, यहाँ पर करीब नौ तीन बारह बारह नौ इक्कीस असल दो नौ नौ अठारह कैरी वन, यहाँ आ गया एक नौ अट्ठानवे बारह आ गया। अब इसमें बारह पचहत्तर माइनस कर दें, कितना आएगा, बारह में पाँच सात, यहाँ रह गया दस में सात गया तीन, यहाँ रह गया सात, सात में से तीन जाएगा कितना, सात में से दो जाएगा पाँच, यहाँ रह गया एक और ये रह गया आपका, ठीक है, पचासी सैंतीस आ गया आपके पास, पचासी सैंतीस आ जाएगा। अब ये आ गया पचासी सैंतीस, ठीक है, पचासी सैंतीस आ गया, और किसे वन बाई हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, पचासी पॉइंट सैंतीस आपका आंसर आ गया। बताइए क्या मुश्किल था क्वेश्चन में, कुछ मुश्किल नहीं था, इजी था बहुत ही। कैलकुलेशन थोड़ा प्रॉब्लम आ जाता है समटाइम्स होता है ऐसा, मानता हूँ मैं, ठीक है, फटाफट करने में दिक्कतें आती हैं, प्रॉब्लम आती हैं, ठीक है, और कुछ नहीं होता है। अब बच्चों को ज़्यादातर जैसे कि एग्जाम में क्या होता है, कैलकुलेशन के चलते ही बच्चे मार खाते हैं कि आपका कैलकुलेशन सही हो तो आपका क्वेश्चन कहीं से पिटने वाला नहीं है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कह रहा है sum of money divide among the one sixty males and some female in the ratio सोलह और इक्कीस, individually each male gets four and female gets three rupees, the number of females क्या है, फीमेल की नंबरिंग पता करनी है कि फीमेल कितनी थी। देखिए पंजाबी में रिपीट कर देता हूँ, कह रहा है ਇੱਕ ਰਕਮ ਨੂੰ 160 ਆਦਮੀ ਆਦਮੀਆਂ ਅਤੇ ਕੁਝ ਔਰਤਾਂ ਵਿੱਚ 16 अनुपात 21 अनुपात के ਵਿਚ ਵੰਡਿਆ ਜਾ ਗਿਆ ਵੰਡਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਵਿਅਕਤੀਗਤ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਨੂੰ 4 ਰੁਪਏ ਅਤੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੂੰ 3 ਰੁਪਏ ਮਿਲੇ। ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕਿੰਨੀ है? ये बताना है, कुछ नहीं है इसमें। देखो सबसे पहले मैं यहाँ पर बता दूँ आपको, मान लीजिए यह मेल है, ठीक है, ये फीमेल है, ओके। मेल और फीमेल की बात करें तो यहाँ मेल को जो मान ले मेल 160 मेल है, ठीक है, फीमेल आपको एक्स पता नहीं है, ओके, ये पता ही पता करना है, आपको पता नहीं है। हर एक फीमेल को मेल को चार रुपये मिले हैं, ठीक है, चार का अनुपात में मतलब हाँ, जो और इनके जो मेल पैसे का अनुपात है, जो रुपीज़ मिलने का अनुपात है, इनका मिलने का अनुपात जो है सोलह इक्कीस के अनुपात में बांटा गया है। पैसों को सोलह सौ सोलह और इक्कीस के अनुपात में बांटा गया है, ठीक है, ये आपको पता है। रुपीज़ मान लें रुपीज़ जो आपका वो नहीं पता, यानी कितने कितने फीमेल थी नहीं पता, सोलह और इक्कीस का अनुपात में बांटा गया है, पैसों को बांटा गया है, ये पता है। हर एक मेल को जो मिला है, यानी हर एक मेल को कितना मिला है, रुपीज़ की बात करें, हर एक मेल को मिला है चार रुपीज़, ठीक है, चार रुपीज़ मिला है, फीमेल को मिला है तीन रुपीज़, ठीक है, ये कन्फर्म रहा। अब देखते हैं, देखिए क्या होगा। अब यहाँ पर आप क्या करें, इधर ले आइए इसको, यानी मेल हर एक मेल को चार रुपये मिले आते, एक सौ साठ मेल को कितना मिलेगा, चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, छः सौ चालीस आ जाएगा, यानी सोलह चौका चौंसठ, जीरो लगाए छः सौ चालीस। और एक्स फीमेल है, हमको नहीं पता कितनी फीमेल, तीन गुना एक्स करेंगे तो थ्री एक्स आ जाएगा, ये आ गया। पैसों का अनुपात यानी छः चालीस रुपये मिले हैं मेल को, फीमेल को मिला है तीन एक्स, तो पैसों का अनुपात है सोलह और इक्कीस का, सोलह और इक्कीस का पैसों का अनुपात है। तो कितने गुना, अब देखिए कितने गुना यहाँ पर फीमेल हो रही हैं, चालीस गुना, ठीक है, चालीस गुना हो रही हैं, तो यहाँ भी चालीस तो होगा ही ना मल्टीप्लाई साथ में, चालीस तो होगा ही। अगर इसका चालीस गुना छः चालीस हो रहा है तो यानी इसमें जो फीमेल फीमेल को भी चालीस गुना मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया यहाँ पर, आ चार आठ, यानी आठ सौ चालीस रुपये आ गया, ठीक है, आठ सौ चालीस रुपये हो गया। आप देखिए कि हर एक का बोला है कि कितने मतलब मिला होगा फीमेल को, ठीक है, यहाँ पर तो फीमेल की संख्या पता करना ही है, आठ सभी फीमेल को जो मिला है पैसे वो मिले हैं आठ सौ चालीस रुपये, तो फीमेल की संख्या कितनी होती है, थ्री एक्स थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा आपको, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है ना, आठ सौ चालीस बटे तीन करेंगे तो कितना होगा, बा यहाँ पर कितना दो, और यहाँ पर कितना आ गया आठ, दो सौ अस्सी, यानी फीमेल की संख्या जो आपकी है वो दो सौ अस्सी रुपये, दो सौ अस्सी संख्या ही थी। फीमेल कितनी थी आपके पास, दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी फीमेल ही थी जिनको पाँच सौ चालीस रुपये के हिसाब से, तीन रुपये के हिसाब से मिला था। तो आपके पास ऑप्शन भी था, क्या था ऑप्शन में देख लेते हैं, लिख लीजिए, वन नाइन्टी एट ऑप्शन था, बी ऑप्शन जो आपके था और टू सेवेंटी था, और सी ऑप्शन था जो आपका टू एटी था, और डी ऑप्शन था आपका पास, वो था आपका दो सौ चौरासी, टू एटी फोर। तो आपका आंसर बनता है दो सौ अस्सी, ठीक है।
ये था क्वेश्चन। और चलिए तो आपके पास एक क्वेश्चन और दिया है, एक क्लॉक का क्वेश्चन है, ठीक है, क्लॉक से भी आया हुआ क्वेश्चन, मैथ में डाल दिया, बताइए रीजनिंग का पोर्शन में ही डाला है, रीजनिंग में जबकि क्लॉक और कैलेंडर आते हैं, या मैथ में डाल दिया। कई बार देखिए क्या होता है कि एग्जामिनर क्या करता है, खेल जाता है आपके साथ, क्वेश्चन को मिक्सअप कर देता है। आजकल तो ये ट्रेंड चला दिया है एग्जामिनर ने कि रीजनिंग के अंदर मैथ क्वेश्चन डाल देते हैं, बच्चों को नंबर सिस्टम के बहाने से बात कर लें या डीआई के बहाने से बात कर लें, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है कि at eight thirty the hour hand and the minute hand of clock form an angle. साढ़े आठ बजे की बात कर रहे हैं यहाँ पर देखिए, यानी जो ये आवर की सुई होती है, आपको पता है आठ बजे जो बज रहा है, ये मिनट जो है मिनट की सुई होती है जो मिनट के आगे, ठीक है, ये थर्टी मिनट बता रहा है। तो, तो इनके बीच कितना का एंगल बन रहा है, एंगल पूछा गया है कि आठ थर्टी जब बजता है तो घंटे की सुई में और मिनट की सुई में कितना का एंगल का कितना एंगल बनेगा। तो ठीक है, ये फ्रेंड वीडियो की जो काफ़ी लेंथी बन जाएगा, समझा रहा हूँ, टाइम लग रहा है, तो इसलिए मैं कुछ क्वेश्चन आ जाएंगे वो कल करवाऊंगा, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, बस फार्मूला होता है ग्यारह बटे टू एच आर, ठीक है, सॉरी ये होता है ग्यारह बटे दो मी M N equal to thirty H R plus minus theta, ठीक है, ये होता है, ठीक है। इसको आपको लगाना है, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। प्लस माइनस कहाँ यूज होगा, जब हम आपको ये चैप्टर करवाएंगे, ठीक है, बहुत शॉर्ट तरीका है, किसी भी क्वेश्चन इंप्लीमेंट होता है ये टाइमिंग वाला फार्मूला, ठीक है। तो ये शॉर्ट मेथड भी कह सकते हैं। देखिए क्या है, ग्यारह बटे दो है, मिनट कितना है आपके पास, थर्टी है, डाल दो, ठीक है। थर्टी आवर कितना टाइम हो रहा है, कितने बजे है, आठ बजे है, तो आठ से मल्टीप्लाई कर दें, प्लस माइनस थीटा लगा दें, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, कटेंगे पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह गुना ग्यारह करेंगे तो क्या आएगा, five five six one, one six five आ जाएगा। यहाँ पर करेंगे आठ आठ तीन चौबीस, दो सौ चालीस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ प्लस माइनस थीटा, यहाँ पर जो जब प्लस माइनस की बात करें, थीटा की बात करते हैं, तो यहाँ पर देखिए दो सौ चालीस बड़ा है थीटा से, तो यहाँ प्लस रहेगा, ठीक है, ओके। आज जब ये ये क्या बोलते हैं कि जब ये थीटा की बात करते हैं, प्लस माइनस थीटा जब एंगल दिया होता है तब की बात है, अब एंगल ही पता करना तो उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जब देखिए क्या होता है कि माइनस और प्लस क्या होता है, थीटा का अगर मान लीजिए वैल्यू एंगल दिया है आपके पास, तो एंगल की वैल्यू अगर इससे वैल्यू से कम है तो माइनस कर, तो आपके पास प्लस होगा, ठीक है, ओके। जब एंगल की वैल्यू इससे ज़्यादा है, ठीक है, तो क्या होता है, माइनस होता है। तो समझाऊंगा कि जब अच्छे से कराऊंगा, ओके। अब देखिए क्या होगा, थीटा की वैल्यू निकालें दो सौ चालीस ठीक है। अब यहाँ पर एक सौ पैंसठ माइनस करें तो पाँच, ठीक है, यहाँ कितना आ गया आपके पास, सात, ये जाएगा तेरह में छः जाएंगे, हम माइनस से गलती किया मैंने, यहाँ पर पाँच आएगा, सॉरी, यहाँ पर आ तेरह में छः जाएगा सात, ठीक है, और आपके पास यहाँ जीरो, तो यानी थीटा की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास पचहत्तर डिग्री। यही आपका आंसर बनता है, है ना। एक सेकंड का क्वेश्चन अगर आपको ये पता है तो, ठीक है। ये क्वेश्चन डाला हुआ था, एक तो क्लॉक का था, ठीक है, और मैं आपको प्रॉपर जो क्लास दूंगा, मतलब प्रॉपर तो अभी तो प्रीवियस ही कराएंगे, करवाएंगे कि इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, आप इस टाइप की अगर तैयारी कर रहे हैं तो क्योंकि एग्जाम की डेट बहुत ही नज़दीक है, बहुत जल्दी एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन और देख लेते हैं। कह रहा है कि इफ़ टू मैन और सिक्स वुमेन और four boys can finish work nineteen days, ठीक है, ninety nine days, how many day will one man, one woman and one boy together take to finish the same work. यानी ਜੇ ਦੋ ਆਦਮੀ ਜਾਂ ਛੇ ਔਰਤਾਂ ਜਾਂ ਚਾਰ ਲੜਕੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਨਿੰਨਿਆਨਵੇਂ ਦਿਨ ਵਿੱਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਨ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਆਦਮੀ, ਇੱਕ ਔਰਤ ਅਤੇ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ, यानी ये पूछा गया है। एक आदमी, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, यानी टू मैन, ठीक है, सिक्स वुमेन ऐसे लिखा जाता है ना, और फोर बॉयज़, एक काम को कितने दिन में कर सकते हैं, नाइन्टी नाइन डेज में आप, ठीक है, ओके, नाइन्टी नाइन डेज में कर सकते हैं। कह रहा है कि एक मैन, ठीक है, एक मैन प्लस एक वुमेन प्लस आपके पास कितने हैं, बॉय, वन बॉयज़, एक बॉयज़ कितने दिन में, एम का मतलब मैन, डब्ल्यू का मतलब वुमेन हो गया और बी का मतलब बॉय हो गया, कितने दिन में करेंगे ये पूछा गया है। कुछ नहीं करना है, इनकी सभी की एफिशिएंसी पता होनी चाहिए। क्या करना है देखिए यहाँ पर, तो टू मैन किसके बराबर है, सिक्स वुमेन के बराबर है, ठीक है, कट जाएगा थ्री पर, यानी मैन और वुमेन जो है ये थ्री अनुपात एक में आ गया, ठीक है। अब वुमेन और बॉयज़ की बात कर लेते हैं, तो six boy, six women four boys के बराबर, ठीक है, तीन दो, यानी कह सकते हैं कि टू, ये आपके आ गया थ्री, यानी two two women three boys के बराबर, ऐसे आप कह सकते हैं। तो यानी हम यहाँ बोल सकता हूँ मैन, वुमेन और बॉयज़ का रेशो बना लेते हैं, एफिशिएंसी आएगी हमारे पास वैसे तो। तो यहाँ पर कितना आया, थ्री आपके पास मैन दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है, एक वुमेन, तो यहाँ पर टू, यहाँ पर आपका थ्री। अब इसको निकाल लें जिग जैग मेथड से, मैंने रेशो वाले चैप्टर में करवाया है, आप जाके वीडियो को प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। तीन दूनी छः, यहाँ पर दो, यहाँ तीन, ठीक है।
तो एफिशिएंसी आ गई, यानी मैन की एफिशिएंसी छः है, वुमेन की दो है, बॉयज़ की एफिशिएंसी तीन है, ठीक है। 99 डेज में करेंगे, ओके। तो किसी से भी आप निकाल सकते हैं। अगर बात करें टू मैन की, टोटल वर्क कितना टू मैन की बात करें टू इंटू सिक्स, ठीक है। टोटल वर्क कैसे निकालते हैं ना, मैन इंटू कितने मैन होंगे, कितना डेज काम हो रहा है। तो देखिए मैन कितना टू है, एफिशिएंसी एक मैन कितनी सिक्स है, दो मैन की बारह हो जाएगी गुना नाइन्टी नाइन, टोटल वर्क आ जाएगा, यानी बारह गुना निन्यानवे करें, निन्यानवे इंटू बारह करते हैं, अठारह एक उन्नीस, नाइन्टी नाइन, आठ आठ और ये नौ दस और ग्यारह, ठीक है। आठ आठ नौ अठारह हासिल एक नौ नौ दस के ग्यारह, ये आ गया ग्यारह अठासी आ गया, ये टोटल टोटल वर्क है, ठीक है। अब एक मैन एक वुमन, तो यहाँ पर सिक्स मैन सिक्स मैन का एफिशिएंसी, वुमेन की दो एफिशिएंसी और तीन एफिशिएंसी कितनी हो गई, बॉयज़ की एफिशिएंसी कितना हो गया, टोटल एफिशिएंसी हो गई ग्यारह, ठीक है। टोटल वर्क कितना आपके पास, टोटल वर्क आपके पास मैंने बता दिया कितना है, ग्यारह अठासी, ये रहा, ठीक है। हमने यहाँ पर कर लिया, देख लीजिए, ठीक है, बताया था मैंने कैसे होगा। अब इसको डिवाइड कर देते हैं किससे, ग्यारह से, तो ग्यारह डे आ जाएगा, डे निकालना है तो इसे डिवाइड करेंगे तो डे आ जाएगा आपके पास, यहाँ लिखता हूँ डी, ठीक है। करेंगे तो ग्यारह एक कम, देखिए यहाँ पर ग्यारह एक कम ग्यारह, जीरो आठ। एक औरत, एक लड़का और एक आदमी एक सौ आठ दिन में आपका ये काम करेंगे। ऑप्शन आपके पास क्या था, ये ऑप्शन था आपके पास फोर्टी फोर, बी ऑप्शन था आपके पास फिफ्टी फोर, सी ऑप्शन था आपका वन जीरो फोर और डी ऑप्शन था आपके पास वन जीरो एट। ये आपका आंसर है एक सौ आठ, करेक्ट आंसर है ये। तो देखिए तरीका कितना इजी था। तो फ्रेंड हमने जो अभी शुरुआत की है, आप देखो मुझे पता है आप आपको करवाने बैठ जाएं कि स्टार्टिंग से हर चैप्टर वाइज करवाएंगे तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि जिस टाइप से जितनी फास्टली वैकेंसी की डेट आ रही है फिल करने की, उतनी ही फास्ट एग्जाम अब कंडक्ट हो रहा है, क्योंकि इलेक्शन सिर पर है पंजाब का और गवर्नमेंट जितनी जल्दी चाहे एग्ज़ाम लेके और ताकि यूथ को खुश कर सके और उनको वोट ले सके। तो इसलिए एग्ज़ाम बहुत छेती हो रहा है, ठीक है, बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है, तो आपके पास टाइम नहीं है, ठीक है। तो मैं मैंने सोचा कि चलो आप तो तैयारी काफ़ी टाइम से कर रहे हैं, आप तो बहुत से एग्ज़ाम को फेस भी कर चुके हैं, ठीक है। तो प्रीवियस कैसे कैसे क्वेश्चन आज आए हैं एग्जामों में तो आपने देख ही लिया, देख बात वही आपको बताएंगे हम, और उसके भी यहाँ पर आप थोड़ा प्रैक्टिस करें। आई होप आपका मैथ रीजनिंग तो आराम से हो जाएगा। जीके के भी हम बताएंगे, जीके का तो पीडीएफ फॉर्म में आपको करवा दिया जाएगा, ठीक है। पीपीटी के फॉर्म में आप देख लेंगे। आपको चैनल पर प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर ले, वीडियो शेयर कर दे, लाइक कर दे। Thank you friend, take care, bye bye.